निवेशकों को इस फार्मा स्टॉक के क्वार्टर वन के नतीजों का बहुत ज़्यादा बेसब्री से इंतज़ार था। अभी जब मैं दोस्तों ये वीडियो बना रहा हूँ, लगभग रात के एक बजे हुए हैं, तो थोड़ा सा मैं टायर्ड हूँ, थोड़ा सा टायर्ड दिख रहा हूँ, तो उसके लिए क्षमा चाहता हूँ। और जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आपसे, इसके ऊपर जब मैं आपके साथ चर्चा करूँगा, मेरा मेन फोकस रहेगा इस रिजल्ट के बारे में थोड़ी चर्चा तो करेंगे ही, लेकिन जो हमारा प्राइम फोकस है इस वीडियो का वो है कंपनी ने गाइडेंस क्या दी है, किस तरह से अलग-अलग क्षेत्रों से आप कह सकते हैं कंपनी के रेवेन्यू आए हैं, कहाँ पे डेंट पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है, कंपनी गाइडेंस क्या दे रही है। क्योंकि देखिए रिजल्ट तो मैं हमेशा कहता हूँ कि बिजनेस अप एंड डाउन चलता रहता है। मेन चीज़ ये है कि इनके जो कह लीजिए प्रोडक्ट्स हैं, नई पाइपलाइन प्रोडक्ट्स की नई पाइपलाइन है, वो किस तरह अप्रूवल रेट में है, किस तरह ज्योग्राफिकली डाइवर्सिफाइड बिजनेस काम कर रहा है, क्या प्रॉब्लम आ रही है बिजनेस करने में, ताकि जो एक लॉन्ग टर्म Investment का हमारा प्रोस्पेक्टस है उसे हम अच्छे तरीके से समझ सकें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है AmitabhMishra और आज बात करने वाला हूं मैं MarksansPharma के क्वार्टर वन के नंबर्स की। तो अब विदाउट वेस्ट टाइम सीधा लेके चलता हूं मैं आपको रिजल्ट की तरफ। थोड़ा सा रिजल्ट डिस्कशन करते हैं। देखिए सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूं। देखिए ये क्वार्टरली रिजल्ट रहे। सेल्स के नंबर अगर आपको मैं दिखाऊं, ये दोस्तों स्टैंड अलोन रिजल्ट है। तो जो जून के क्वार्टर के नंबर्स आए सेल्स के वो 159 करोड़ हैं, जो कि पिछले क्वार्टर का, पिछले साल इसी क्वार्टर में देखेंगे तो 147 से लगभग आप कह सकते हैं फ्लैट से ही है। हाँ, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में आपको गिरावट देखने को मिल रही है। एक्सपेंसेस 149 करोड़ से कम हुए, 148 करोड़ हुए हैं। आप कह सकते हैं कि मोर और लेस फ्लैटेस्ट सारा एक्सपेंस, खर्चे कोई बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं बढ़ गए कि इनकी बॉटम लाइन को बहुत ज़्यादा हर्ट कर सके। ठीक है, बात करें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, तो वहाँ पे आपको देखिए सात परसेंट दिखाई दे रहा है। क्यों? पंद्रह परसेंट से सीधा सात परसेंट ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन। अगर आप याद हो और देख रहे हो पिछले काफ़ी क्वार्टर के नंबर्स में, तो आपको एक चीज़ दिख रही होगी कि मार्जिन बहुत ज़्यादा डेंट है। रीज़न, जेनरिक बिजनेस में कट थ्रोट कंपटीशन है यूएस के बाज़ारों में और अन्य वैश्विक बाज़ारों में, जिसका असर तमाम कंपनीज में दिख रहा है और MarksansPharma भी उससे अछूता नहीं रहेगा। दोस्तों बात करूं मैं नेट प्रॉफिट की आखिरी में, तो देखिए 21 करोड़ से घट करके वो 19 करोड़ हो गई है। और अगर मैं क्वार्टर ईयर ऑन ईयर देखूं तो 29 करोड़ से घट के इसमें सिर्फ 19 करोड़, यानी कि ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही क्षेत्र में आपको इसमें गिरावट देखने को मिल रही है। क्या ये कोई सरप्राइज है? पर्सनली मुझे नहीं लगता दोस्तों कोई सरप्राइज है। और यही कारण है कि आप एक चीज़ देख रहे होंगे कि बाजार ने MarksansPharma को बाईबैक की इतनी अच्छी न्यूज़ के बावजूद जो एक लेवल होता है फिफ्टी रुपीज़ का, उसको तोड़ करके ऊपर जाने दिया नहीं दोस्तों।
ठीक है, तो ये तो एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन हुआ कि रिजल्ट कैसा था। अब उस ओर चलते हैं जहां मेरा मेन फोकस है कि कंपनी की गाइडेंस क्या है, कौन से क्षेत्र से अच्छे रेवेन्यू आ रहे हैं, प्रोडक्ट पाइपलाइन किस तरह काम कर रही है, ताकि आने वाले समय जो हमारा लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस है उसमें ठीक से चर्चा की जाए। तो देखिए ये है MarksansPharma का मीडिया रिलीज वाला। तो देखिए marking strong start of the year, ठीक है। आप देखिए मार्क सदाना, सल्दाना जो है एमडी जो कंपनी के, उनका कहना है we had a strong start to the year achieving good growth across all our region, our existing business, new product approvals and launches continue to drive the momentum. ये भी यही कह रहे हैं भाई जो हमने शुरुआत की है साल की, क्योंकि क्वार्टर वन के नतीजे यानी फाइनेंशियल तो शुरुआत हुई है, तो इनका कहना है कि हमने काफ़ी अच्छा शुरुआत किया है और हर एक क्षेत्र में ऑल रीजन में हमने बढ़त दिखाई है और हमारा जो एग्जिस्टिंग बिजनेस है, जो नए प्रोडक्ट अप्रूवल्स हैं और जो लॉन्चेस हैं वो आने वाले समय जो हमारा मोमेंटम है उसे आगे बढ़ाते रहेंगे। We have emerged as a prime manufacturer and marketer of private label store brand of consumer healthcare product in US, UK and Australia. इनका जो तीन फोकस रीजन दोस्तों, यूएस, यूके और ऑस्ट्रेलिया, वहां पर ये एक प्राइम मैन्युफैक्चर की तरह उभरे हैं प्राइवेट लेवल के स्टोर ब्रांड में। कहाँ? तीन जगहों पे, यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया में। This is driven by our commitment to invest in product innovation, newer capacities and increasing penetration. ठीक है, looking ahead we see growing demand in our OTC segment across the region and we are all well positioned to take advantage of this opportunities. इनका जो कहना है कि जो इस तरह से डिमांड बढ़ रही है ओटीसी मेडिसिन की अक्रॉस रीजन, हम उसमें काफ़ी हद तक कह लीजिए अपने आप को बहुत मजबूती के साथ रखेंगे और हमारी ग्रोथ वहाँ पे बहुत ज़्यादा होगी। आपको पता हो ओटीसी वही होता है दोस्तों जो बिना प्रिस्क्रिप्शन के आप मेडिसिन ले सकते हैं। ठीक है, तो ये तो होगा भी एमडी साहब की बात, काफ़ी पॉजिटिव, काफ़ी कॉन्फिडेंट कमेंट्री है। ठीक है, अब चलते हैं हाईलाइट्स को देखते हैं कि हाईलाइट्स कैसे हैं। देखिए <clears throat> operating revenue was at rupees 433.8 crore, growing by 24.3% driven by strong volume growth in existing product and new launches in US and UK. ठीक है, जो वॉल्यूम ग्रोथ है वो काफ़ी शानदार हुई है। रीजन जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स थे प्लस जो नए लॉन्चेस उन्होंने यूएस यूके में किए थे वो काफ़ी अच्छा काम किए। यूएस बिजनेस ग्रू बाय 25.7%। ठीक है, जो यूएस का बिजनेस है 25% भी नहीं दोस्तों, साढ़े पच्चीस परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी से बढ़ा है। और प्रॉब्लम क्या रही है जो तमाम आप कह सकते हैं फार्मा कंपनीज किस पर है। <clears throat> Price erosion in the US continued in the high single digit during the quarter impact generic measures. दोस्तों जो कह लीजिए जो प्राइस इरोजन यूएस में ना वो लगातार बढ़ता जा रहा है, वो भी सिंगल डबल आप कह सकते हैं हाई सिंगल डिजिट में, यानी 9% 8% के आसपास का। और किसके बिजनेस को इम्पैक्ट किया? इनके जेनरिक बिजनेस को। मैंने आपको बताया यूएस में जेनरिक बिजनेस में कट थ्रोट कंपटीशन है दोस्तों। UK and Europe grew 13.7%, UK और यूरोप दोनों ही दोस्तों 13.7% से बढ़े हुए बिजनेस, ठीक है। अब बात करते हैं भाई ग्रॉस प्रॉफिट की, तो देखिए gross profit was rupees 218.9 crore, grew by 17.3% year on year with gross margin at 50.5%। Gross profit जो भी दोस्तों वो 17.7% ईयर ऑन ईयर बढ़ा है और जो ग्रॉस मार्जिन है 50% से भी ज़्यादा की वृद्धि उसमें देखने को मिल रही है। लेकिन बात करें एबिटा की तो वहां आपको गिरावट देखने को मिलेगी। EBITDA was 72.9 crore, declining by 5.8% with EBITDA margin at 16.8%, ठीक है। एबिटा दोस्तों 72.9 करोड़ में रहा है जो कि 5.8% की गिरावट दिखा रहा है और एबिटा मार्जिन 16.8% पर रहा है on account of increase in cost of material, freight cost and pricing pressure in the US. और एबिटा मार्जिन में प्रेशर इसलिए दोस्तों क्योंकि देखिए एक तो आपका प्राइस बढ़ गया, क्यों बढ़ गया? इनपुट कॉस्ट के कारण। फिर क्या बढ़ता है? फ्राइट कॉस्ट। जिस तरह से इंपोर्ट और एक्सपोर्ट कॉस्ट बढ़ रहे हैं उसका उसी को फ्राइट कॉस्ट कहते हैं दोस्तों, वो बहुत ज़्यादा प्रेशर कर रहा है। और यूएस में जो कंपटीशन जिसका प्राइसिंग प्रेशर आ रहा है वो एक बड़ा प्रॉब्लम है। आर एन डी में कंपनी ने बिल्कुल निवेश किया है, इनकी जो पूरी सेल उसका 2% उन्होंने research एंड डेवलपमेंट में इन्वेस्ट किया है। हेल्दी कैश बैलेंस है 339 करोड़ की, विच इज ऑल्सो फाइन। अब बात करते हैं आउटलुक क्या रखा गया, तो देखिए during the quarter the input cost pressure continued to build up, adversely impacting our margins. However, we expect the inflationary pressure to moderate and remain confident in our ability to navigate the challenges. We have started passing on price increasing to our customer. ये लाइन मुझे काफ़ी अच्छी लगी। देखिए आउटलुक यही है कि जो प्राइसिंग प्रेशर है, जो कॉस्ट प्रेशर है वो साफ देखने को मिल रहा है, इनके मार्जिन्स को डेंट कर रहा है। जिस तरह का इन्फ्लेशनरी माहौल है, इन लोगों का मैनेजमेंट का ये मानना है आने वाले समय ये चीज़ें ठीक होंगी, थोड़ी सी सा आप कहते हैं शांत होंगी। और अब जो कंपनी है वो जो प्राइस है उसे अपने कस्टमर को धीरे पास ऑन करनी शुरू कर दी है, ठीक है। अब बात करते हैं भाई मेन ज्योग्राफिकल एरिया में बिजनेस किस तरह हो रहा है। तो देखिए business highlight US market, US and North America formulation business reported growth 26% year on year to 173.9 crore quarter one of financial 23। जो यूएस और नॉर्थ अमेरिका का फॉर्मुलेशन बिजनेस है 26% ईयर ऑन ईयर के जो दर पे बढ़ा है दोस्तों, जिसमें 32 प्रोडक्ट पाइपलाइन में दोस्तों, जिसमें से 20 को ओरल सॉलिड्स हैं और 12 जो है वो ऑइंटमेंट और क्रीम है। Within Within oral solids four are soft gel. देखिए सॉफ्ट जेल क्या है ना, एक हाई मार्जिन प्रोडक्ट है दोस्तों, ठीक है। और कंपनी जो मार्ज जो कह लीजिए ऑइंटमेंट है, जो सॉफ्ट जेल है, उसमें बहुत ही बड़ा नाम है, ठीक है। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि इनकी जो प्रोडक्ट पाइपलाइन है वो काफ़ी शानदार है। बात करते हैं नेक्स्ट एरा की जो है यूके और यूरोप मार्केट में, तो देखिए यूके और यूरोप में अगर आप देखेंगे revenue of rupees one eighty one crore from UK and Europe formulation business of quarter four twenty three. जो एक रिजल्ट आया है दोस्तों क्वार्टर वन के, उसमें रेवेन्यू जो यूके और यूरोप से आया है वो 181 करोड़ रहा है। अगर कंपेयर करेंगे 159 करोड़ ड्यूरिंग द लास्ट ईयर, यानी 14% की वृद्धि ईयर ऑन ईयर, 159 करोड़ से सीधा 181 करोड़, विच इज ग्रेट। आगे है नए प्रोडक्ट के बारे में बात करें तो planned 34 new filings over the next 3 years, of which 7 are planned in financial 23. In addition, 16 products are already filled and awaiting from approval. देखिए ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ है कि कंपनी इतना ज़्यादा एग्रेसिव अपने प्रोडक्ट्स को लेकर के कि जो 34 नई फाइलिंग है आने प्रोडक्ट की, वो आने वाले 3 सालों होने वाली है, जिसमें से 7 2023 जो है दोस्तों वो फाइनेंशियल ईयर वहाँ पे बात की जाएगी। इसके अलावा 16 प्रोडक्ट जो है दोस्तों वो ऑलरेडी फाइल कर दिए गए हैं अप्रूवल के लिए और वेटिंग कर रहे हैं अप्रूवल के, यानी 34 प्लस 16 प्रोडक्ट्स, ठीक है। आगे चलते हैं ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड का अगर मैं बिजनेस की बात करेंगे तो आप पाएंगे that Australia and New Zealand business reported a growth of 38% year on year to rupees 52.6 crore. ये अभी दोस्तों यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में यहाँ पे पैठ अभी जमा रहे हैं और 38% की ईयर ऑन ईयर दरों पे वृद्धि देखने को मिल रही है। 10 products are in pipeline and expected to launch over next 2 year. 10 product जो है दोस्तों वो पाइपलाइन में है, वो आने वाले 2 सालों में आप देखेंगे कि ये लॉन्च करते हुए दिखाई देंगे। और बात करें रेस्ट ऑफ द मार्केट की तो rest of the business doubled 26.3 crore rupees. जो रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड का बिजनेस है वो डबल हो चुका है, यानी देखिए हर जगह से ग्रोथ है। प्रॉब्लम दोस्तों है प्राइसिंग प्रेशर, जो यूरो, जो यूएस है वहाँ से प्राइस इरोजन होना, वहाँ की जो जेनरिक, जेनरिक मार्केट है, जेनरिक मेडिसिन मार्केट है, वहाँ से लगातार कट थ्रोट कंपटीशन का मिलना, ठीक है। अब बात करते हैं भाई बिजनेस परफॉर्मेंस की, तो देखिए consolidated profit and loss statement, operating revenue में अगर आप नजर डालेंगे तो इस बार जो आया है दोस्तों वो देखिए 433 करोड़ है, जो कि पिछले साल के इसी क्वार्टर में 349 करोड़ थी। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आपको देखिए वृद्धि दिखाई देने को मिल रही होगी, ठीक। बात करूं पैट की, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, तो इस बार 60.2 करोड़ रहा है, जो कि पिछले क्वार्टर में आप देखेंगे पिछले साल इसी क्वार्टर में 62% था, यानी कि यहाँ पे आप निगेटिव देख रहे हैं 3.9% की।
ठीक, बात करें बिजनेस वाइज परफॉर्मेंस की तो देखिए यूएस और नॉर्थ अमेरिका में आपको पच्चीस दशमलव सात परसेंट की वृद्धि देखने को मिली। ठीक है, यूएस यूरोप में भी आपको वृद्धि देखने को मिली सब, और सबसे ज़्यादा वृद्धि रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में आपको 99% की देखने को मिल रही है। बात करें कंपनी की कॉन्फ्रेंस कॉल की, जो कि वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले है, होने वाली है, तो वो दोस्तों 16 अगस्त को की जाएगी, सो यानी ट्यूसडे को लगभग साढ़े पाँच बजे। ठीक है, तो देखिए ये वीडियो इसलिए ज़रूरी था बनाना दोस्तों, ये बताने का कि जो हमारा लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस है, जो लॉन्ग टर्म में जो हमारी जर्नी हम सोच रखे हैं वो अभी भी इंटैक्ट है। कंपनी काफ़ी शानदार तरीके से काम कर रही है। प्रॉब्लम वही है जो अन्य कंपनीज का रहा है, फार्मा कंपनीज का भी, यूएस बाजार से लगातार प्रॉब्लम फेस करना प्राइसिंग को लेकर के, जिसके कारण मार्जिन बहुत ज़ोर से डेंट हो रहे हैं दोस्तों। आने वाले एक दो क्वार्टर में मुझे ऐसा लगता है कि ये चीज़ें भी ठीक हो जाएंगी और वापस से MarksansPharma एक री रेटिंग का हकदार होगा। तो यदि आपको मेरी छोटी सी एनालिसिस पसंद आई हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ तक जुड़े रहे इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।